हेलो एव्रिवान वेलकम बैक टू माय चैनल तो कैसा जा रहा है आप लोगों का लॉक्डाउन मेरा लॉक्डाउन भी ठीक ही जा रहा है लेकिन इस लॉक्डाउन में सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम हो गई है वो है मेट की प्रॉब्लम तो आज मैं आपसे यही सारे चीज़ों को शेर करने वाली हूँ इस व्लॉग के दुरू कि जो मेट की जो एक वैल्यू होती है लोग नहीं समझ पाते जब वो रहती है लेकिन जब एक बार वो चली जाती है फिर उनका वैल्यू समझ में आता है दिन की शुरुआत हुई है ए फॉर आप बाकी जो भी सबसी डालना चाहते है वो सब वेजटेबल जाल सकते है इस इध भी आपको पसंद है मैंने फिलहाल इतना ही लिया है क्यूकि मुझे बहुत जलदी कुप करना है क्यूकि मुझे अपनी बीटी को भी यही रीकफस्ट में खिलाना है मेरी बीटी वही खिलाने की कोशिश कर रही हूँ ताकि जब उसका एक साल कम्प्लीट हो जाए तो वो आराम से हमारे साथ अच्छे से खा सके उसके लिए अलग से कुप करने की ज़रुवत ना पड़े तो आप चलिए हम इसको फिर आप चॉप करना स्टार्ट करते हैं यह वेज़ेबल को आपको finely chop कर लेना है आप जैसा देख सकते हैं वीडियो में ऐसे ही बिल्कुल chop करना है सारे वेज़ेबल को आपको chop कर लेना है इसमें आप लेजन भी डाल सकते हैं मुझे थोड़ा जल्दी थी इसलिए मैं लेजन नहीं डाल पाई बढ़ आप डाल सकते हैं अद्रक लेसन सब कुछ डाल सकते हैं हम लेंगे एक कोकर इसमें थोड़ा सा हमें घीर डाल देना है लाइक एक स्पून मैंने डाला है थोड़ा सा जीरा डालना है थोड़ा सा हिंग और फिर हमें डालना है इसमें जो मिर्ची हमने काटा है सबस्ट के ले रहे हैं आप थोड़ा इस mesela बूने किसलों क्ब्लें का desse ठीस्ट अलतािएं फिर अब हम लेंगे एक काटोरी यह मैंने नॉमल ही दाल लिए है लेकिन एगर अगर आप मूख का दाल अगर योज करोगे तो उसका टेस्ट बहुत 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 अच्छा आता है तो आप अगर आपको ट्राइ करना है तो मैं आपको यह सजेस्ट करूंगी कि आप मुंग दाल से स्टार्ट करें हम डालेंगे टमाटर और फिर हम वैसे ही रिपीट करेंगे अच्छे से हमें थोड़ा स्वाते कर लेना है लाइक दो से तीन मिनट आप इसे स्वाते करें और फिर हम इसमें डालेंगे डाल डाल को भी आपको दो से तीन मिनट भूनने के बाद आपको सेम उतना ही कौंटिटी जितना आपने डाल दिया है उतना ही कौंटिटी आपको ओट्स लेना है आप ओट्स में भी जो different variation होता है आप ले सकते हैं ओट्स को धोना नहीं है बिल्कुल भी आपको same जैसा क्योंकि ओट्स तो clean ही रहता है तो आपको बस इसे डालना है कुकर में और इसे 2-3 मिनट आपको भूलना है और आप इसमें इसी टाइम पे थोड़ा नमक और थोड़ा हल्दे डाल सकते हैं अब हम डालेंगे इसमें पानी तो पानी आपको जितना आपका खिचरी है खिचरी से बिल्कुल double quantity में आपको पानी डालना है अगर आपको कुछ भी इसमें से इंग्रीडियन्स थोड़ा ओपर नीचे करना है आप बिल्कुल अपने according कर सकते हैं कोई strict rule नहीं है तो अब हम कुकर के ढकन को लगाएंगे और इसमें 4-5 विसल लगाएंगे तो चार से पांच विसल लगने के बाद जो हमारा खिचरी है वो कुछ ऐसा दिख रहा है आप देख सकते हैं यह देखने में कितना टेस्टी लग रहा है आप इसके ऊपर एक से दो चम्मच घी जो होता है वो घी डालके आप खाएं इसका जो टेस्ट होता है घी बहुत जादा इन्हांस कर देता है तो आप बिल्गुल ऐसे ही ट्राइ करें तो मैंने मेरे ब्रेक्फरस्ट में है यह यह ओट्स खिचरी और यह पकोरे हैं जो मैंने करी के लिए बनाये थे तो यह थोड़ा बच गया था एक्स्ट्रा तो मैंने साइट रख लिया है अभी मैं इसको थोड़ा दही में डुब एक नाप भी खतम हो गया है और वो बिल्कुल फ्रेश हो गई है अभी उटके और अभी यह खेलेगी तो यह मेरे साथ थोड़े देर खेलती है आप देख सकते हो यह कितना इंजॉय करती है मैं इसको इसके चेर पर ही डाल देती हूँ थोड़े देर खेलने के लिए ताकि सब्सक्राइब करती है टुको कि आपकर देख सकते हैं यह मेरा बेट्रूम आजश चेंज करन आ है यह जो आपसे है यह तो आप देख सकते हैं यह वे तेक ध다 जो जो चो छोटे पाः थी तो जो चोटे पच्छे वह थे हैं वो मॉस्ट वाले बिल्ओ पे ही सुलाया जाते है बच्छों को ताकि उनका जो सव पाइब डाल देती हो था कि टुको यह साथ सफ़ी है। जो दोनों मैं आज धोलने के लिए डाल रही हूं। जो बच्चों का ब्लैंकेट है मैं ये सजेस्ट करूँगी कि आप weekly at least एक बार धोलो क्योंकि उसमें बहुत गंदा भी होता है और बच्चे उसको बार-बार मुह मिलेते हैं जो जारू का जो प्रॉसस होता है वो स्टार्ट होता है मेरा लेविंग रूम से जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने जारू धेनल स्टार्ट कर दिया है और अभी तो मुझे बहुत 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 जादा मैं मेंस कर रही हूं अपनी मेट को और अभी उनका वैल्यू समझ में कुल से तक आप अब करेंगेंगे हुआ ऐसे इतना सुक्ना कारता है तो अब सकंद बात हो वह जो जाएसा कि आपने देखा कि मैं जो दिवान में उसका बैटशिट और कुशन्स वगड़ा है वह एक बार मैं डस्ट ओफ कर लेती हूं ताकि उसके उपर जो भी डस्ट है वो निकल जाए क्योंकि टुकू है वो कुशन भी मुह में लेती है और अभी वो दीवान के उपर भी चड़ जाती है और उसके उपर भी खेलती है तो मैं कोशिश करती हूँ कि जो भी वहाँ पे है including table और sofa जो भी डस्ट है वो सब मैं हटा दूँ जो यह आप पोशन देख रहे हो यह मेरा छोटा सा फॉयर एरिया आप बोल सकते हो यह एरिया अभी मेरा यूटिलाइज हो रहा है जो भी ग्रॉसरी आ रहा है वो मैं इसी जगर पे रखती हूँ 24 आर्स के लिए हो तो आप यहाँ पे एक सिलेंडर भी देख रहे होंगे तो अब ही सिलेंडर मेरा डेलिवर हुआ था तो उसको मैं घर के अंदर नहीं लेकर आई तो मेरी क्लेनिंग भी अब खतम हो गई है और आप देख सकते हैं कि क्लेनिंग के बाद मेरा लिविंग रूम कैसा देख रहा है आज का यही रूटीन था मेरा इंपोर्टेंट रूटीन आक्चली मैं बोल सकती हूँ फिर मैं आप से मिलती हूँ अपने नेक्स्ट व्लॉक में तब तक के लिए थैंकियू सो मच फॉर वाचिंग माई वीडियो और भाई